नमस्कार में अन्पूर्णा विस्कर्मा आप देखें जीडिवीनियोश जीला उमरिया में लूट के दोनों आरोपियों को पुलिस ने किया किरफता उमरिया जीले में नहीं थमरा है लूट एवं जोरी के वर्दातों का सिलसिला जीले के विर्सिंग पुरपाली ठाना चेतर के एंतरगत ग्राम कुमुर्दू के समें देर रात्री आरोपियों ने लूट के वड़ात् को अन्जाम दिया था जा संबन्धी थाना पुलीश ने पुलीश अधिचक के निर्देशन में दोनों आरोपियों को विर्शिंग पुरपाली छेतर से गिरपतार करते हुए नियाइक अभी रच्छा में भेज़ दिया गया हाना छे थे के MPB कालोनी निवासी फर्यादी मनुच कुमार घटना के दरान राती आठ बजे अपनी दुकान बंद करके घर जा रहे थे उसी दरान राते में आरोपि संकर चौधरी एवं सीमंगर सी फर्यादी का रास्ता रोकर गाली गलोच करते हुए उसकी मोटर साइकेल मोबाइल एवं नगभी रूपे लूट कर मौके से भाग गये थे वही पुलिस ने तोनों आरोपियों के विरुधारा 392 के तहट अपराद दर्च कर लिया गया है। चीले में आरोपियों द्वारा अभी हाली में दीनों में 59 के आवास पर लूट के वरदात की गई थी एवं उसके पहले थी कई चौरी एवं लूट की घटनाय हो चुकी है आरोपियों के होसले बुलंद हैं वही सभी मामलों को कम्रिता से लेते वियों पुलिस अधिक्चा के निर्देशन में अपराद ही घटित करने वाले आरोपियों पर कारवाह की जाएगी। ये सिव मरिया से संकर सिंच अंदिल की एक खास रिपोर्ट। पुलिस के अथक प्रयास ऑपरिशन से वह 24 घंटे के अंदर गिरफतार किये गए उसी तरह अभी देखा गया कि पाली में भी वार्दात हुई उसमें पुलिस ने बहुत अच्छा साराणी काम किया है और उनको पकड़ा गया मैं यह चाहता हूं कि पुलिस द्वारा और अ क्योंकि उमरिया एक शांद प्री वातावरण है उस शांद प्री वातावरण को खराप करने वाले हर व्यक्ति को पुलिस द्वारा गिरफतार करके उनको अंदर करना चलिए यह थाना पाली के अंतरगतिक सुचना आई थी मनोज कुमार बैठा है यह सना भग्वू मंधा का निवासी है तीन सितंबर की राग के अपना दुकान बंकर तर यह जा रहा था तभी ग्राम कुमुर्द अपने दोस्त के घर जा रहा तो रास्ते में इसको संकर्ट चौदर करते हुए दोनों आरूपी को गिरफतार कर लिया है और मामले की विवचना जा रही है